Emergency in Russia बहुत बड़ी न्यूज है। वो कंट्री जो हर एक कंट्री पर भारी पड़ती है, वो कंट्री जो कि वर्ल्ड सेकंड लार्जेस्ट मिलिट्री है, वो कंट्री जो कि अभी यूक्रेन में बैठकर यूक्रेन को कंट्रोल कर रही है, वो कंट्री जो कि सबसे पावरफुल नेशंस में से आती है, उसमें स्टेट ऑफ emergency लग चुकी है। ये एक अपने आप में बहुत बड़ी खबर है। जिस तरीके से मैं आपको न्यूज ये कवर करने वाला हूं, शायद उस तरीके से आपको नहीं बताया जाएगा। क्या, कौन है ये, कौन है पुतिन के साथ इनके संबंध क्या हैं, क्या बिजनेस पार्टनर हैं, क्या इन्होंने किस वजह से emergency, किस वजह से इन्होंने तख्ता पलट का आ, बात रखी है, ये क्या चीज है, ये क्या आर्टिक रीजन में ये क्या हो रहा है, ये सारे के सारे कनेक्शंस मैं अभी आपके साथ शेयर करता हूं। प्लीज बने रहिएगा इस वीडियो में क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए और आपके प्लेसेस इन न्यूज के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उससे पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि ये हमारे दो शानदार बैचेस हैं जिनका हमें बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत गर्व है। एक तो हिंदी माध्यम का है जिसमें सिर्फ हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स एनरोल करेंगे, और एक है इंग्लिश और हिंदी, मतलब इंग्लिश और बाइलिंगुअल, दोनों के लिए आपको 80% से 85% का डिस्काउंट मिलेगा। और कोड आपको यूज करना है यहां पे जय हिंद, जय हिंद नाम का कोड यूज करेंगे, मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। और इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। बता दीजिएगा कि सिद्धार्थ भैया का वीडियो देखा था मैंने, जय हिंद नाम का कोड यूज करना है, मुझे परिणाम बैच चाहिए या रॉब बैच चाहिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी सारे लिंक मौजूद हैं। लेकिन चलिए आज की सबसे बड़ी खबर पे हम आज चर्चा करते हैं कि आखिर ये कौन है और व्लादिमीर पुतिन ने Wagner Group के हेड को क्या बातें बताई हैं, क्यों देशद्रोह कहा है, इन्होंने क्यों कहा है कि अब रसिया का प्रेसिडेंट चेंज होना चाहिए, और ये क्या हो रहा है। ये रशिया की एक सिटी है नॉरिल्स्क, ये आर्टिक आर्टिक रीजन में ये सिटी है। कहा जा रहा है कि इसमें लाखों का पेट्रोल लीटर में बह चुका है। ये एक अपने आप में अलग विवाद चल रहा है। चलिए शुरू करते हैं। हर तरफ अफरा तफरी मच चुकी है, चाहे वो यूके हो गया, चाहे वो यूरोप हो गया, चाहे वो यूएस और अब इंडिया। इंडिया रशिया के साथ बड़े प्यारे संबंध है, आपको पता ही है कितने सारे मिलिट्री ऑपरेशंस हमने किए हैं। यूके ने emergency मीटिंग होल्ड की है शाम को ही, यूरोपियन नेशन ने भी emergency मीटिंग होल्ड की है, और पुतिन एक गलत चॉइस है रसिया के लिए, नया प्रेसिडेंट आएगा Wagner Group. आखिर कौन है ये Wagner Group, देखते हैं। दोस्तों अभी करंट सिचुएशन में आपको बता देता हूं, यहां पे आपको ये मैप दिख रहा है, ये है मैप अपना रशिया का, ठीक है। यहां पर आपको नीचे कीव मिलेगा, कीव आपको पता ही है, ठीक है ना, यूक्रेन वाला जो कीव है।
कीव मिलेगा, ये हमारा ऊपर मॉस्को आएगा, यहाँ पे मॉस्को है, मैं आपको अंदाजा दे दे रहा हूँ क्या कहाँ पे है। और लगभग बेलारूस यहाँ पर है कोने में, आपको पता चल गया कहाँ पर है। तो बेसिकली ये वाला जो एरिया था ना, ये यूक्रेन से सटा हुआ था, ठीक है। जो सिटी नाम है इसका वोरोने। वोरोने एक ऐसा एरिया है रशिया का जहां पर वागनर ग्रुप के V W A G Wagner group के जितने भी सैनिक हैं वो यहां पर रशिया के लिए फाइट कर रहे थे यूक्रेन से, और उन्होंने बहुत बड़ी उपलब्धि पाई है इस एरिया को कवर करने की, इस एरिया को अंडर कंट्रोल करने की, ठीक है। वागनर ग्रुप रशिया मिलिट्री का एक एक्सटेंडेड, एक एक्सटेंडेड अलग से एक एक्सटेंडेड आर्मी है जो कि यह रशिया के लिए लड़ता है। अभी मैं आपको बताऊंगा उसकी डिटेल में, ठीक है। अब क्या है कि ये जो साहब हैं वागनर ग्रुप के जो फाउंडर, जो चेयरमैन हैं इनको कह सकते हैं, इन्होंने ये वाला जो सिटी है रशिया की ना, आप देख सकते हैं मैरियापोल दोनेस्क, आपको याद होगा दोनबास दोनेस्क यूक्रेन वाला जो शहर है, ठीक है। इस शहर को इन्होंने हॉस्टेज एक तरीके से बना लिया है, रोडें ब्लॉक कर दी हैं इस शहर की। कहा जा रहा है कि जब तक रशिया के डिफेंस मिनिस्टर्स मेरे पास आके मुझसे बात नहीं करेंगे तब तक मैं ये रास्ता खाली नहीं करूंगा। और हमारे जितने भी सोल्जर्स हैं, बारह हजार, बारह लाख, बारह करोड़ जितने भी सोल्जर्स हैं, सब प्रोटेस्ट करेंगे और हम यातायात को परेशान कर देंगे। पहले हमारी बात कराइए मिनिस्टर से। बात क्या हो रही है, आखिर प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम क्या है सिचुएशन की, आइए समझते हैं। मैप में आपको दिख गया सब कुछ डिटेल। अब हम सिचुएशन पे आते हैं, आखिर प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम ये हुई है कि ये जो भाई साहब हैं, ठीक है, इनका ये कहना है, इनका नाम है Prigozhin, ठीक है। Prigozhin साहब का कहना है कि ये एरिया में जहां पर हमने रशिया को सपोर्ट किया है वहां पर रशिया की डिफेंस सिस्टम ने हमें सपोर्ट नहीं किया है। हम रशिया के लिए लड़ रहे थे, हम रशिया के लिए बंदूक चला रहे थे, हम रशिया के लिए यूक्रेन से लड़ रहे थे, हम रशिया के लिए अपने सैनिक गंवा रहे थे, लेकिन रशिया की मिलिट्री ने हमें कुछ नहीं दिया, उल्टा हम पर और कम खर्चे में काम चला रहे थे, ठीक है। इनका यह कहना है कि पिछले एक साल से, लगभग एक साल से ये वीडियोस रिलीज कर रहे हैं अपने सोल्जर के सिचुएशंस के रिलेटेड, अपने सोल्जर के इकोनॉमिक्स, अपने सोल्जर के रहन सहन से रिलेटेड ये वीडियो रिलीज कर रहे हैं। ये बता रहे हैं कि रशिया की जो मिलिट्री है वो कितनी ज्यादा करप्ट है, रशिया की मिलिट्री दुनिया की सबसे ज्यादा करप्ट है। इन्होंने ये कहा अगर रशिया की मिलिट्री के जो दो जनरल्स हैं वो लोग अगर हट जाएं तो मिलिट्री काफी अच्छी हो जाएगी। इनका कहने का मतलब है कि जब ये रशिया के इस मिलिट्री के साथ एक साथ बनकर ऑपरेशंस कर रहे हैं यहाँ पर, तो इनको सपोर्ट मिलना चाहिए, लेकिन इनको सपोर्ट नहीं मिल रहा है और अब हाई टाइम आ गया है। अब ये कहा जा रहा है कि इनके लोगों को मारा जा रहा है। ये जो एरिया मैंने बनाया था आपको, वी वाला एरिया, ये वोरोने, इस एरिया में अब इनके लोगों को, मतलब कि Wagner Group के सैनिकों को, सोल्जर्स को काफी मारा जा रहा है। अभी करंट सिचुएशन क्या है? करंट सिचुएशन रशिया के सिक्योरिटी सोर्सेस को कोट करते हुए रूटर्स ने आज ही Wagner Group mercenary के जो फाइटर हैं उन्होंने मिलिट्री फैसिलिटी को टेक कर लिया है, कंट्रोल कर लिया है। वोरोनो ये जो शहर है वो मॉस्को से 500 किलोमीटर दूर है। ये जो शहर है, आ, आगे गया, ये जो शहर है वो मॉस्को से 500 किलोमीटर दूर है। अगर हम कहें दिल्ली, लग समझ जाइए कि बस इलाहाबाद और उससे आसपास की एरिया इतना दूर है, ठीक है। जहां पर Prigozhin ने ये क्लेम किया है कि ये भैया रशिया आर्मी हेडक्वार्टर में घुसे हैं और रशिया सदर्न सिटी जो इसका रोस्तोव ऑन डॉन सिटी है, ये वाली जो यहां पर मैंने दिखाया था, इसके अंदर ये घुसे हैं और उन्होंने कहा कि अब मैं इसके बाहर से नहीं निकलूंगा क्योंकि यहां पर आ, मेरे लोगों को यहां पर बंद किया गया है, कंट्रोल किया जा रहा है और हम लोग यहां से बाहर तभी निकलेंगे जब डिफेंस मिनिस्टर सर्जी शियोगी और जनरल वैलेरी गैरसिमोव से मिलते नहीं हैं। ये जो दो व्यक्ति है, ये जो Wagner Group का चेयरमैन है ना, ये Prigozhin, इसकी दुश्मनी एक तरीके से इनसे और इनसे है, सर्जी से और वेलोरो से। इनका कहना है कि ये बहुत ही करप्ट व्यक्ति हैं और पूरे के पूरे रशिया में मिलिट्री सिस्टम का सबसे करप्ट व्यक्ति यही लोग हैं, ठीक है। अब ये सिस्टम हो गया। साथ ही में ये देखिए अब क्या हुआ कि Russia press accuses Wagner Group of armed mutiny, what we know so far. Putin ने कई सालों बाद पहली दफा बड़ी शानदार प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है कि कोई है जो हमारा बैक स्टेप कर रहा है, कोई है जो ट्रेटर है, कोई है जो हमारे ही आदमी को हमारे ही खिलाफ भड़का रहा है। अगर ऐसा कोई प्रूव होके आ जाता है तो रशिया उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करेगी। ये पूरे के पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने पुरानी बातों को भी याद करके बताया है, वर्ल्ड वॉर वन से रिलेटेड, सोवियत यूनियन का विभाजन से रिलेटेड। उन्होंने कहा जब जब इस रशिया को जरूरत पड़ी है तब तब लोग खड़े हुए हैं, लोग सपोर्ट किए हैं और आज भी अब सपोर्ट होने वाला है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम व्लादिमीर पुतिन के लिए क्या आने वाली है? सबसे बड़ी प्रॉब्लम व्लादिमीर पुतिन के लिए यह आने वाली है, अगर ये सिचुएशन कंट्रोल में नहीं हुई तो फिर इनको यूक्रेन से मिलिट्री अपनी बुलानी पड़ेगी अंदरूनी मामलों को सुलझाने के लिए। यूक्रेन से फोकस हटा के इनको इंटरनल सिक्योरिटी को अपनी कंट्रोल करने के लिए फोकस करना पड़ेगा और यूक्रेन को छोड़ना पड़ेगा। दोनों में से कोई एक इनको जरूर करना पड़ेगा। साथ ही में यहां पर बताया गया है कि स्टेट ऑफ emergency जैसे ही डिक्लेयर हुई है, इनको यह पता चला है एक मैसिव फ्यूल लीक हुआ है आर्कटिक रिवर में। अब ये पूरा मसला क्या है? बेसिकली ये जो आर्कटिक रिवर है वो रिवर अंबर नया, अंबर नया करके एक रिवर है जो कि नॉर्फ्लिक्स सिटी के अंदर कहा जा रहा है कि 15,000 टन का जो ऑयल का प्रोडक्ट है वो पूरे रिवर में बह गया है और वो लाल लाल तरीके का दिख रहा है। ये भी कहा जा रहा है कि ये कहीं ना कहीं जानबूझ के ये किया गया है। 6000 सब ऑयल हैं, 15,000 तो टन तो ऑयल हैं, 6000 दूसरा ऑयल का पदार्थ है वो भी गया है इसमें, और लगभग 10 साल निकल जाएंगे इसको उस आर्कटिक रिवर से ये, ये ऑयल निकालने के लिए। सोचिए कितना बड़ा डिजास्टर कर दिया है इन लोगों ने। क्या बताया जा रहा है? Putin said he had supported a proposal to declare national state of emergency in area it would help to clean up. कुछ कुछ एरिया में नेशनल emergency भी लगाया जा रहा है ताकि Counterterrorism ना हो, मतलब कि तख्ता पलट ना हो, इनके ही मिलिट्री के आदमी इन्हीं के खिलाफ ना चढ़ जाएं। नॉर्लिस्क, नॉर्लिस्क ये जो शहर है जहां पे इसके अंदर जो रिवर आता है, रिवर अंबरनिया यहां पर है, बिल्कुल ऊपर है रशिया के एकदम नॉर्थ जोन में, लगभग एक अस्सी से तीन सौ किलोमीटर दूर है आर्कटिक सर्कल से, ठीक है। आर्कटिक सर्कल मतलब बिल्कुल, अ, उस साइड आपका कनाडा आ जाएगा, घूम के जाएंगे तो, ठीक है। And it built around Norilsk nickel, the world largest nickel and palladium producer. आप ये याद रखिए, आपके प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट और मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जा रहा है कि ये जो जहां पे यहाँ ये कंटेमिनेटेड ऑयल गया है, जिस शहर में ये ऑयल बह रहा है, वो शहर जो है वो पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में लीडिंग निकल और पैलेडियम का प्रोड्यूसर भी है, ठीक है। तो एक तो ये हो गया। अब देखिए ये है Wagner group. Wagner group है क्या? जब रशिया ने क्रीमिया को एनेक्स किया था 2014 में, तो रशिया ने एक एक्सटेंडेड सपोर्ट लिया था एक प्राइवेट मिलिट्री आर्मी का। वो आर्मी का नाम है Wagner group. Wagner group 2014 से ही रशिया के साथ है। व्लादिमीर पुतिन के साथ एक अच्छी खासी इसकी दोस्ती है। इनके जो मतलब सैनिक है ना, वो कन्विक्टेड हैं, मतलब कि बहुत साफ सुथरे लोग नहीं हैं। Wagner Group के जो सैनिक हैं वो कन्विक्टेड हैं, जेल में कन्विक्टेड, मतलब सजायाफ्ता हैं वो, वो छूट के आए हैं, वो लड़ाई कर रहे हैं। देखिए प्राइवेट आर्मी का खर्चा बहुत कम होता है एज कंपेयर टू सरकारी आर्मी का खर्चा। प्राइवेट आर्मी का कोई डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंसेस सरकार को नहीं देना पड़ता है। और साथ ही में ये ग्रुप जो है वो सीरिया में भी था, लीबिया में भी था, और जहां जहां पर रशिया अपनी मिलिट्री भेजता है वो प्राइवेट मिलिट्री ही भेजता है, और ये उन प्राइवेट मिलिट्री में से एक है Wagner Group, ठीक है। तो बेसिकली ये जो ग्रुप है वो कॉन्ट्रैक्ट पे कॉन्ट्रैक्ट पे चीजें मतलब हायर करता है और पुतिन साहब ने भी इसको कॉन्ट्रैक्ट पे अंदरूनी मतलब बात होगी, अंदरूनी बात है कि ये हायर किया गया है। सप्लाई सोल्जर्स रजिस्टर्ड 2022 में रजिस्टर हुआ था। इसका हेडक्वार्टर है सेंट पीटर्सबर्ग में। यूरोपियन यूनियन और यूएस ट्रेजरी डिपार्टमेंट के हिसाब से ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये Prigozhin साहब चलाते हैं। ये एक रशिया ओलिगार्क हैं और एक फॉर्मर एलाई हैं प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के। दोनों क्रेमलिन और दोनों क्रेमलिन और Prigozhin denied claims of association. ये लोग आपस में मना करते हैं कि भाई हम लोग एक दूसरे को नहीं जानते हैं, कोई हमारा एसोसिएशन नहीं है, बस ये एक प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर है, ठीक है। Apart from Ukraine, Wagner group reportedly active in West Asia, several countries in Africa, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया। तो अभी ये है हालात, ये है सिचुएशन, अब आपको समझ में आ गया होगा। लड़ाई यहां पर व्लादिमीर पुतिन से नहीं है, क्योंकि लड़ाई ये जो व्यक्ति है Wagner Group का, इसकी लड़ाई है डायरेक्टली मिलिट्री के वो दो, एक मिनिस्टर से और एक जनरल से। इनका कहना है कि पुतिन साहब तक तो बात पहुंचती नहीं है, ये लोग जो हैं दो लोग, वो लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हैं मुझे, वो लोग जो हैं वो मेरे ही बंदों को मार रहे हैं। तो let us सी अब क्या पूरा का पूरा षड्यंत्र रच रहा है, क्या मामला होने वाला है। मुझे लगता है कि ये मामला थोड़ा सा सीरियस होने वाला है, क्योंकि यहां पर ये इनकी प्राइवेट आर्मी बहुत ज्यादा खूंखार है, बहुत ज्यादा बड़ी भी है, because they are convicted as well, और इनको पूरी डिटेल पता है अंदर मिनिस्ट्री रशिया के डिफेंस मिनिस्ट्री की। साथ ही साथ में ये और भी जगह ऑपरेशंस अपने कर रहे हैं। इन्होंने एक शहर को एक तरीके से होस्टेज बना लिया है, एक शहर को तभी कहा कि जब ये दो लोग हमसे बात करने आएंगे तभी मामला सॉल्व होगा। Let us सी अब क्या सिचुएशन आती है, अगले में हम देखते हैं। साथ ही साथ ये आप देख सकते हैं कि dramatic escalation tension between Kremlin और Wagner Group चल रही है। प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने Prigozhin को head and owner of the group criminal adventurous campaign मतलब ये रेफर किया है और armed mutiny को बढ़ावा दिया है। तो वागनर के ऊपर ये एलिगेशंस लगे हुए हैं। Labelling took up arm against the army as traitor, Putin added, मतलब कि ये देशद्रोही है। Corruption and indifferences regular soldier lives, ठीक है, ये उनका कहना है। तो ये है पूरा का पूरा सीन, आज क्या हुआ है डिटेल में जानने के लिए अगर कोई भी पॉइंट समझ में नहीं आता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइएगा। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार, जय हिंद, साइनिंग ऑफ।